Hi, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS Film on YouTube channel. So ये मॉर्निंग का टाइम है 5:30, आप देख सकते हैं 5:30 का टाइम है। और 5:30 में जो आपका सनराइज़ होता है यहाँ से हो रहा है आपके सनराइज़ ईस्ट से। आपको मैं दिखाता हूँ सनराइज़ यहाँ का। सो ये कैमरे में आ रहा नहीं है, आप पीछे की तरफ देख सकते हैं सनराइज़ होते हुए। सो गाइज़, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि मून अगर <clears throat> birth chart के 11th house में आता है तब क्या होता है। 11th house जो है उसका संबंध हमारे गेन से है और जो भी हमारा लार्ज नेटवर्क सर्कल होता है उसका संबंध 11th house से है। 11th house जो है वो हमारा फ्रेंड सर्कल भी है और जो हमारे एल्डर सिबलिंग होते हैं उनका संबंध भी 11th house से है। 11th house means आपकी होप्स एंड विशेस। जो भी लाइफ में आप डिज़ायर करते हो कि आपको लाइफ में ये बनना है या कितना रिच बनना है या कितना फेमस बनना है या कितने अवार्ड्स आपको चाहिए, कितने रिवॉर्ड्स आपको चाहिए या कितनी इनकम आपकी होनी चाहिए, क्या क्या आपके सोर्सेज होने चाहिए, वो सारी चीज़ें 11th house से डिपेंड करती हैं। मून, मून अगर 11th house में आता है तो मून क्या है? मून हमारा माइंड है और हमारा इमोशन है। और जो भी डेली का हम काम करते हैं उसमें जैसा भी हम फील करते हैं, अच्छा या बुरा, अपने डेली के काम को लेके, उसका संबंध भी मून पे डिपेंड करता है। यानी डेली की चीज़ों को करने के लिए जो भी हमारा मूड होता है वो मून से देखा जाता है। तो मून जब 11th house में आता है तो हम बहुत ज़्यादा इमोशनल होंगे अपनी इनकम को लेके, हम बहुत ज़्यादा इमोशनल होंगे अपने फ्रेंड सर्कल को लेके, हम बहुत ज़्यादा इमोशनल होंगे अपनी कनेक्टिविटी को लेके, जो भी कनेक्टिविटी हमारी समाज के साथ जुड़ी हुई है, लोगों के साथ जुड़ी हुई है, दुनिया के साथ जुड़ी हुई है। और जो हमारा जो इनकम का सोर्स है उन चीज़ों को लेके हम बहुत ज़्यादा इमोशनल होंगे।
और उन चीज़ों को करने के लिए हम ऑल टाइम बहुत ज़्यादा सोचेंगे, क्योंकि अगर 11th house, अगर इनकमिंग गेन्स, जो भी आपका इनकमिंग गेन्स है, अगर वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता है तो आप मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाओगे। और जो आपका फ्रेंड सर्कल है वो भी 11th house है, तो जो भी आपका फ्रेंड सर्कल है, यानी with in the friend circle जो भी आपके साथ होता है, अच्छा या बुरा, उन चीज़ों को लेके आप बहुत ज़्यादा इमोशनल होंगे। मान लो दोस्तों के साथ आपका रिलेशन बहुत अच्छा है तो आप मेंटली बहुत अच्छा फील करोगे। दोस्तों के साथ अगर आप, अगर आपका रिलेशन बहुत ख़राब है तो मेंटली आप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब फील करोगे। और जब भी जो आपकी इनकम है अगर वो फ्लक्चुएट होती है, क्योंकि मून जो है वो क्या है, घटता है और बढ़ता है, मून कभी भी फिक्स नहीं होता। तो मून अगर 11th house में है तो जो आपके इनकम के सोर्सेज हैं और जो आपका फ्रेंड सर्कल है वो घटता या बढ़ता रहेगा, वो कभी भी फिक्स नहीं होगा। जैसे आप चाहते हैं कि एक बिल्कुल एकदम हर चीज़ बहुत ही फिक्स हो जाए, बैलेंस हो जाए, तो ऐसी चीज़ें नहीं होने वाली हैं। वो कभी घटेगा, कभी बढ़ेगा, कभी घटेगा, कभी बढ़ेगा। तो अपनी इनकम को लेके, अपने फ्रेंड सर्कल को लेके, अपने इनकमिंग गेन्स को लेके, अपने लार्ज नेटवर्क सर्कल को लेके आप बहुत ज़्यादा इमोशनल होंगे। मून अगर 11th house में है तो जो फोर्थ हाउस है वो मून से सिक्स्थ अवे है। फोर्थ हाउस जो है वो आपका कंफर्ट है और आपकी मदर है। फोर्थ हाउस का संबंध आपके सुख से है। जो भी चीज़ें आपको सुखी करती हैं, जैसे गाड़ी, घोड़ा, बंगला, घर से संबंधित चीज़ें, और जिन चीज़ों के कारण आप बहुत ज़्यादा सुखी फील करते हो वो फोर्थ हाउस है। तो जो फोर्थ हाउस है वो मून से सिक्स्थ अवे होने के कारण फोर्थ हाउस जो है वो आपका बैटल ग्राउंड है। यानी आपकी इनकम के चक्कर में, आपके फ्रेंड सर्कल के चक्कर में, आपके दोस्तों के चक्कर में, आपकी होप्स एंड विशेज़ के चक्कर में जो आपका फोर्थ हाउस है वो ख़राब हो जाता है। यानी मदर जो है उनके साथ आपका रिलेशन ख़राब हो जाता है। यानी मान लो कि आप अपने फ्रेंड लोगों के साथ बहुत ज़्यादा घूमते हो और काफ़ी लोगों को अपने साथ अलायंस करते हो, काफ़ी लोगों को अपने घर में बुलाते हो, तो उसके चक्कर में क्या है, जो आपका होमली कंफर्ट है वो ख़राब हो जाएगा। यानी कहीं ना कहीं आपकी मदर आपको बोल सकती है कि इतनी दोस्ती यारी मत करा करो, इतने लोगों के साथ मत घूमा करो। और जब आप बहुत सारे लोगों के साथ एसोसिएशन करते हैं, बहुत सारे लोगों को जब आप अपने घर में बुलाते हैं, तो उसके चक्कर में क्या है कि आप बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हो जाते हैं और जो आपका इनर कंफर्ट है वो कहीं ना कहीं ख़राब होता है। तो इसके चक्कर में जो आपका फोर्थ हाउस है डैमेज होगा और आपकी मदर के साथ जो आपका रिलेशन है वो ख़राब हो जाएगा।
फिर जो फिफ्थ हाउस है वो मून से सेवेंथ अवे है। मून को अगर हम एसेंडेंट बनाते हैं, यानी अगर हम मून चार्ट बनाते हैं, मून को अगर फर्स्ट हाउस में लेके आते हैं, तो जो फिफ्थ हाउस है वो आपका सेवेंथ हाउस बन जाता है। तो फिफ्थ हाउस अगर आपका सेवेंथ हाउस बन जाता है तो जैसे फिफ्थ हाउस का संबंध क्रिएटिविटी से है, फिफ्थ हाउस का संबंध रोमांस से है, फिफ्थ हाउस का संबंध चिल्ड्रन से है, फिफ्थ हाउस का संबंध गेम एंड फन से है। जो भी आपकी फन से संबंधित जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनका संबंध फिफ्थ हाउस से है। तो फिफ्थ हाउस मून से सेवेंथ अवे होने के कारण जो आपका फर्स्ट लाइफ पार्टनर होगा वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होगा, बहुत ज़्यादा रोमांटिक होगा, फन से संबंधित चीज़ों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होगा। वो एक्टर हो सकता है, कोई प्लेयर हो सकता है, कोई स्टेज परफॉर्मर हो सकता है, पॉलिटिशियन हो सकता है, इन सब चीज़ों में उनका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होगा। फिर हम बात करते हैं सिक्स्थ हाउस की। सिक्स्थ हाउस जो है वो मून से एट्थ अवे है। एट्थ अवे मीन्स डिस्ट्रक्शन, यानी मून को अगर आप फर्स्ट हाउस बनाते हैं तो जो आपका सिक्स्थ हाउस है वो आपका एट्थ हाउस बन जाता है। तो सिक्स्थ हाउस जब आपका एट्थ हाउस बन जाता है यानी मून से एट्थ अवे, और मून जो है वो सिक्स्थ हाउस से सिक्स्थ अवे है, तो जो सिक्स्थ हाउस है उनकी चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो सकती है। यानी जैसे आपकी इनकम बहुत ज़्यादा बढ़ती है तो सिक्स्थ हाउस का संबंध है आपके डेप्ट से, सिक्स्थ हाउस संबंध है ऑब्स्टेकल से, एनिमीज से। तो जब आपकी इनकम बढ़ती है, इनकम के सोर्सेज बढ़ते हैं, आपका फ्रेंड सर्कल बढ़ता है, तो जो आपका कर्जा है वो ख़त्म हो सकता है। आपके लार्ज नेटवर्क सर्कल को देख के जो आपके एनिमीज़ हैं वो डिस्ट्रॉय हो सकते हैं, बर्बाद हो सकते हैं। और फिर दूसरा ये कि अगर मून अगर 11th हाउस में अपने डेबिलिटेशन में है, डेबिलिटेशन मतलब जो भी प्लेन प्लेनेट डेबिलिटेट होता है वो उस हाउस का लॉस कर देता है जहाँ पर वो बैठा होता है। तो मून अगर 11th हाउस में है तो मून यहाँ पर आपके फ्रेंड सर्कल का लॉस कर देगा, आपकी इनकम का लॉस कर देगा, आपके होप्स एंड विशेज़ का लॉस कर देगा। दूसरा जो आपकी मदर होंगी उनके चक्कर में जो आपकी इनकम है वो ख़राब हो सकती है, आपका फ्रेंड सर्कल ख़राब हो सकता है, आपके बड़े भाई से आपका रिलेशन ख़राब हो सकता है क्योंकि 11th हाउस का संबंध आपके बड़े भाई से है।
और अगर मून अगर अपने एग्जल्टेशन में है यानी उचका है अगर 11th house में, तो मून अगर उचका होगा 11th house में तो जो आपका एसेंडेंट होगा वो कैंसर एसेंडेंट होगा, यानी लग्नेश जो है आपका एसेंडेंट का जो लॉर्ड है वो 11th house में जाके अपने एग्जल्टेशन में आया है। यानी जो भी आप एफर्ट्स लगाओगे, जो भी आप अपना नेगोशिएशन तैयार करोगे, जो भी आप अपना फ्रेंड सर्कल तैयार करोगे, नेटवर्क सर्कल तैयार करोगे, उन उन सब चीज़ों का बहुत बड़ा गेन मिलेगा आपको। उन सब चीज़ों से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, फ़ायदा होगा। और उस फ़ायदे में जो आपकी मदर है उनका बहुत बड़ा रोल होगा, क्योंकि जो फर्स्ट हाउस है वो आप हैं, तो आपकी मदर का बहुत बड़ा रोल होगा आपकी पर्सनैलिटी को डेवलप करने के लिए। और उसके चक्कर में है जो आपका नेटवर्क सर्कल है, जो आपका इनकम है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। तो जो आपकी विश हैं वो सारी चीज़ें आपकी फुलफ़िल हो सकती हैं और मनचाही चीज़ें आपको मिल सकती हैं। सो गाइज़, आज हमने आपको बताया कि मून अगर आपके बर्थ चार्ट के 11th house में आता है तो आपको क्या-क्या बेनिफिट मिल सकता है। अगर आप भी ये जानना चाहते हैं आपका मून आपके बर्थ चार्ट में आपको कैसे बेनिफिट करवा सकता है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने मून को जानने की कोशिश कीजिए। और अगर आप हमसे कंसल्ट करना चाहें, हमसे बात करना चाहें, तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू हमें मेल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं।